Hello students, welcome to PARAGON CLASSES. Class twelfth के आज के लेक्चर में हम force on a current chapter को आगे पढ़ेंगे। लास्ट टर्न तक आपको ऐसा बताया गया था कि जब भी किसी कंडक्टर पर, कंडक्टर को कहना चाहिए, मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस किया जाता है और उस कंडक्टर में करंट फ्लो करता है तो उस पर फोर्स लगती है। दिखाते हैं आपको कैसे लगती है वो फोर्स। तो ये आपके सामने वो हेडिंग है जो आपने लास्ट टर्न पर सीखा था। चैप्टर का नाम था फोर्स ऑन अ करंट और आपने सीखा था कि अगर किसी कंडक्टर में करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है जी, force on a current carrying conductor placed in a magnetic field. तो ये आपके पास एक कंडक्टर था पीक्यू जिसमें करंट I flow कर रहा था और वो current carrying conductor magnetic field में रखा था, तो उस पर ये फोर्स लगी थी जिसको I L cross B हम बोलते हैं और उसका मैग्नीट्यूड होता है I L B sine theta. इस फोर्स को डिराइव करने का पूरा प्रोसेस आपको सिखाया गया था और ये फाइनल हमारे पास फॉर्मूला आ गया था। और उसके बाद आपको स्पेशल केसेस बताए गए थे कि कब फोर्स सबसे कम लगती है, नहीं लगती है, या कब फोर्स मैक्सिमम लगती है। ये सारी बातें आपको लास्ट टर्न पर बताई गई थी। एक बात जो रह गई है वो ये कि इस फोर्स का डायरेक्शन हम कैसे पता लगाते हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं कि फोर्स वैसे तो ऑलरेडी एक वेक्टर क्वांटिटी होती है और यहाँ पर भी देख रहे हैं कि फोर्स क्रॉस प्रोडक्ट करके आ रहा है, तो वेक्टर होने की वजह से फोर्स का डायरेक्शन तो होगा ही। वो डायरेक्शन हम कैसे पता करेंगे उसके लिए हम आज आपको एक रूल सिखा रहे हैं सबसे पहले। यानी आज की क्लास में ये जो फोर्स हमने पिछले लेक्चर में डिराइव की थी, फाइंड आउट की थी, इस फोर्स का डायरेक्शन कैसे फाइंड आउट करना है वो सीखेंगे। तो दिखाते हैं आपको डायरेक्शन कैसे फाइंड आउट होगा। तो ये है हमारे पास आज का हमारा पहला टॉपिक। टॉपिक का नाम है Fleming's left hand rule. Fleming तो साइंटिस्ट का नाम है, Alexander Fleming. Left hand rule, इस साइंटिस्ट ने एक रूल बनाया था जो लेफ्ट हैंड से शो किया जा सकता है। लेकिन ये रूल किस चीज के लिए बनाया गया था? ये रूल बनाया गया था to find direction of force कौन सी फोर्स? जो एक करंट कैरिंग कंडक्टर पर लगती है जब वो मैग्नेटिक फील्ड में रखा होता है। अब इस रूल को हम समझ लें तो आपको फोर्स का डायरेक्शन पता चल जाएगा और ये रूल एग्जाम में लिखने के लिए भी आ, आ जाता है, describe Fleming's left hand rule. तो रूल हम पढ़ते हैं, it states that if the fore finger, आपको नीचे मैं दिखा भी रहा हूं, ये एक लेफ्ट हैंड है, फ्लेमिंग का तो नहीं है लेकिन किसी ना किसी का लेफ्ट हैंड होगा ये। आप अपना लेफ्ट हैंड पढ़ते समय इस तरह से स्ट्रेच कर लें, याद रखें लेफ्ट हैंड ही करना है। तो जब आप अपना लेफ्ट हैंड इस तरह से स्ट्रेच करेंगे कि आपके दोनों हाथ में जो ये फिंगर्स और थंब होता है उसमें से थंब के बाद जो फर्स्ट फिंगर होती है उसको फोर फिंगर कहते हैं, इंडेक्स फिंगर भी कहते हैं। उसके बाद ये जो आप देख रहे हैं सेकंड नंबर पर जो लॉन्गेस्ट फिंगर भी कहलाती है उसे सेंट्रल फिंगर कहते हैं, और तीसरा आपको थंब दिखाई दे रहा है। बाकी और किसी पोर्शन की आपको लेफ्ट हैंड में ज़रूरत नहीं है, बाकी की जो दोनों बची हुई फिंगर्स हैं वो ऐसे बेंड करी हुई हैं। ठीक है जी। अब आपने तीनों फिंगर स्ट्रेच करनी है। If it states that if the forefinger, central finger and the thumb of left hand are stretched mutually perpendicular to each other, ये तीनों इस तरह से आपने स्ट्रेच करनी है, डायग्राम में दिख रहा है म्यूचुअली परपेंडिकुलर, ठीक है, such that the forefinger point in the direction of magnetic field. आपको इस फिंगर को मैग्नेटिक फील्ड की तरफ रखना है, यानी ये जो इंडेक्स फिंगर है, और सेंट्रल फिंगर को आपने करंट की तरफ रखना है जिधर करंट फ्लो कर रहा है। लिखा है and the central finger in the direction of current capital I, then the thumb points in the direction of force F experienced by the conductor. तो फोर्स का डायरेक्शन उधर होगा जिधर आपका थंब पॉइंट करेगा। यानी पहले आप क्या करें, ऐसे थंब को और बाकी दोनों फिंगर्स को ऐसे तीनों को स्ट्रेच कर लें एक दूसरे के परपेंडिकुलर, और फिर उसके बाद अपना थंब पॉइंट करें मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, आपकी ये फिंगर पॉइंट करें करंट की तरफ, तो अपने आप ही आपका थंब जो है, ये वाला पहला फिंगर जो है, first finger, index finger point करें मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, ये वाला फिंगर पॉइंट करें करंट की तरफ, तो आपका थंब ऑटोमेटिकली जिस तरफ जा रहा है वही डायरेक्शन होगा फोर्स का।
ये उस फिंगर का स्केच भी बना है, ये तो जैसे एनिमेटेड टाइप है, ये स्केच है, इसमें आप देख रहे हैं इंडेक्स फिंगर जिसको हम बोलते हैं फोर फिंगर भी, वो किधर है? डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, ये वाले लाइन में, और इसमें एक्सेस बनाकर दिखाया है। इस तरह से आपको करना है, थोड़ा सा इसके अलावा और क्लियर हो जाएगा कि आपको तीनों फिंगर्स कैसे पॉइंट करनी है, बाकी दोनों फिंगर्स बंद होनी चाहिए। ये वाला जो है यहाँ पर आई है, ये डायरेक्शन किस तरफ पॉइंट आउट करना है? मैग्नेटिक फील्ड की तरफ। तो आपकी ये डायरेक्शन अपने आप ही फोर्स बन जाएगी, तो आपको फोर्स पता लग जाएगा कहाँ करना है। ये उसका वेक्टर नोटेशन है। अब ये रूल हम आपको अप्लाई करके दिखाते हैं आपके पिछले आर्टिकल में जहां आपने करंट कैरिंग कंडक्टर पर फोर्स फाइंड आउट किया था। तो दिखाते हैं उसको ये रूल कैसे अप्लाई होगा उस सिचुएशन में। और ये रूल बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक इंपॉर्टेंट डेरिवेशन आपको कराया जाएगा, उसमें बार-बार फोर्स किधर लग रही है ये फाइंड आउट करने के लिए यही रूल यूज होगा। तो आज आप ये रूल अच्छी तरह समझ लें, इसको यूज करना होगा इस चैप्टर के हर आर्टिकल में। एक बार आखिरी बार फिर से बता रहा हूँ, मैग्नेट, अ, तीनों फिंगर्स को लेफ्ट हैंड की दो फिंगर और थंब मतलब तीन, इनको स्ट्रेच करें एक दूसरे के परपेंडिकुलर, म्यूचुअली परपेंडिकुलर। तो इंडेक्स फिंगर जो फोर फिंगर होती है वो मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, आपकी जो सेंट्रल फिंगर है जो सबसे बड़ी फिंगर है, दूसरे नंबर की फिंगर है, वो करंट की तरफ, तो आपका थंब पॉइंट कर रहा होगा फोर्स जिधर लग रही है। तो आपको दिखाते हैं जो आपने अभी डिराइव किया था फॉर्मूला, उसमें ये रूल कैसे फिट बैठता है। तो ये आपके पास वो डायग्राम आ चुका है दोबारा जो आपने लास्ट टर्न पर सीखा था। अब यहाँ गौर से देखें, ये आपका यहाँ पर इस डायरेक्शन में आपका मिड, अ, फर्स्ट वाला फिंगर होगा जो इंडेक्स फिंगर यानी फोर फिंगर है, और आपका इधर डायरेक्शन में आएगा करंट, तो आपका जो थंब होगा वो ऑटोमेटिकली इस डायरेक्शन में आएगा, क्योंकि जेड एक्सिस की तरफ मैग्नेटिक फील्ड है और ये इस डायरेक्शन में है, तो इन दोनों के परपेंडिकुलर, क्योंकि वाई जेड प्लेन में है ये कंडक्टर, तो वाई जेड प्लेन के परपेंडिकुलर कौन सा एक्सिस बनेगा, एक्स एक्सिस ही बनेगा, यानी फोर्स एक्स एक्सिस की तरफ आएगी। आप अपना फिंगर और थंब इस तरह इसके ऊपर, ठीक ऊपर स्क्रीन के ऊपर रख कर देख सकते हैं, तो आपकी मैग्नेटिक फील्ड पर, इस कंडक्टर पर लगने वाली जो फोर्स है, मैग्नेटिक फील्ड आपके इस डायरेक्शन में है, करंट इस डायरेक्शन में है, तो फोर्स ऐसे बाहर की तरफ आपके डायरेक्शन में आएगी जो यहाँ ऐसे शो की जा रही है। यानी आप अगर इस स्क्रीन पर, जिस भी स्क्रीन पर आप ये देख रहे हैं, कंप्यूटर या मोबाइल, उस स्क्रीन पर इधर अपनी मिडिल फिंगर को रख देंगे और इधर करंट को कर देंगे ऐसे करके, तो आपका थंब जो है वो आपकी तरफ पॉइंट आउट हो रहा होगा। स्क्रीन पर रख कर देख लेना। ठीक उसी तरह यहाँ पर भी कर सकते हैं। इधर आपने मिडिल फिंगर जो है, ये जो फर्स्ट फिंगर जिसे कहते हैं, इंडेक्स फिंगर पॉइंट कर दी, इधर सेकंड नंबर की मिडिल फिंगर सबसे लेंदी वाली फिंगर पॉइंट कर दी, तो आपका जो फोर्स है वो इस डायरेक्शन में आएगा। ये डायरेक्शन हम बोर्ड पर या स्क्रीन पर तो इधर बनाते हैं, लेकिन असल में ये डायरेक्शन स्क्रीन से बाहर या बोर्ड के बाहर नॉर्मली आउटवर्ड आपकी तरफ होता है। तो आपकी तरफ फोर्स लग रही होगी। अगर जेड एक्सिस की तरफ मैग्नेटिक फील्ड है, वाई एक्सिस की तरफ करंट है, तो तीसरा म्यूचुअली परपेंडिकुलर फोर्स जो है वो आपके डायरेक्शन में होगा, थंब आपके डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा होगा। तो ये आपका force on a current carrying conductor पूरा होता है, कंप्लीट टॉपिक होता है, जिसमें आपको फोर्स का मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं वो डेरिवेशन सिखाया, और फिर फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से डायरेक्शन कैसे पता चलता है वो भी आपको दिखाया। अब हम ले चलते हैं आपको आज के नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो कि काफ़ी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और उससे एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट मिलता है जो लॉन्ग, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में बहुत बार बच्चों से पूछा जाता है, स्पेशली बोर्ड के एग्जामिनेशन में। तो क्या होता है वो, हम चलते हैं बच्चों को लेकर नए टॉपिक की तरफ। तो ये आपके सामने है आज का हमारा नेक्स्ट हेडिंग। क्या नाम है इसका? Force between two infinitely long parallel current carrying conductors. ये हेडिंग को अब डिस्क्राइब हम डिटेल में करेंगे ये पूरा टॉपिक पढ़ते समय। सबसे पहले बेसिक से शुरुआत करते हैं। सबसे पहली जो चीज आपको सीखनी है वो ये है, या समझनी है कहना चाहिए। बाकी का पोर्शन आपको बाद में डिस्क्राइब किया जाएगा। यहाँ तक लिखा है टू, ये भी लिख लें, two infinitely long parallel current carrying conductors.
इसका मतलब ये है कि आप ये फ़र्स्ट डायग्राम देखें, ये फ़र्स्ट डायग्राम है। इस डायग्राम को अगर आप देखें तो इसमें आपको ये पिंक कलर के दो कंडक्टर्स दिखाई दे रहे हैं, जो कि दो वायर्स हो सकते हैं। यहाँ आपको इन वायर की लेंथ एल दिखाई गई है, लेकिन असल में ये वायर इनफाइनाइट लेंथ के हैं दोनों ही। लेकिन आपको उसका कुछ पोर्शन यहाँ पर शो किया गया है, जो कि एल लेंथ है दोनों। और फ़र्स्ट वायर जो आप देख रहे हैं, उसमें I one current दिख रहा होगा आपको। यहाँ थोड़ा सा डार्क कर देते हैं आई और वन। और ये जो आपको सेकेंड कंडक्टर दिख रहा है, इसमें करंट दिख रहा है आपको आई टू। तो दोनों में करंट भी फ्लो कर रहा है I one I to और दोनों पैरेलल हैं, इनफाइनाइटली लॉन्ग है। और करंट के बारे में एक आ गया है, करंट दोनों में सेम डायरेक्शन में है फ़िलहाल। अगर सेम डायरेक्शन में नहीं होगा तो क्या होगा वो आपको बाद में बताया जाएगा। अब बारी आती है सेकेंड नंबर के हमारे डायग्राम की, ये जो आप देख रहे हैं, ये इसी चीज का सेकेंड डायग्राम बनाया है जिसमें कुछ एक्स्ट्रा बात आपको बताई जा रही है। वही कंडक्टर्स हैं, कलर बदलने से समझे ना कि दोनों अलग-अलग कंडक्टर्स हैं। ये दो, वही दोनों कंडक्टर्स हैं और उनमें I one I to वही सेम करंट फ्लो कर रहा है। लेकिन इस डायग्राम में ये दिखाया है कि जिस कंडक्टर में I one current flow कर रहा है उसके अराउंड ये जो आप सर्कुलर लूप्स देख रहे हैं ग्रीन कलर से, ये मैग्नेटिक फील्ड के लूप्स हैं। MANETISM जिस दिन स्टार्ट हुआ था आपको उस चैप्टर में ये बताया गया था कि मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनती है करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड और उसको कैसे फाइंड आउट किया जाता है, कैसे उसका डायरेक्शन बताते हैं, क्या उसकी वैल्यू होती है, यूनिट वगैरह हर चीज़। अब तक आप ये आर्टिकल पढ़ चुके हो और आपको इस मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला भी पढ़ाया जा चुका है कि किसी इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर में जब करंट फ्लो करता है तो उसके अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड बनती है उसका formula mu naught upon four pi two I upon A होता है, जिसमें mu naught upon four pi तो होता है आपका कांस्टेंट, टू भी कांस्टेंट है, आई उस कंडक्टर में फ्लो करने वाला करंट, और स्मॉल ए जो लिखा है ये उस पॉइंट का डिस्टेंस होता है वायर से जहाँ मैग्नेटिक फील्ड आप फाइंड आउट कर रहे हो। This is the magnetic field at a distance small a due to a current carrying conductor, infinitely long current carrying conductor. ये फॉर्मूला आपको फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट वाले चैप्टर में डिराइव करवाया गया है, बायोट सेवर्ट्स लॉ से भी और एम्पेयर सर्किटल लॉ से भी। ठीक बात है। तो ये फॉर्मूला आपको पहले जो पढ़ चुके हैं उसको हमें यहाँ यूज करना है। अब हम देख रहे हैं कि इस आई, अ, फर्स्ट कंडक्टर में I one current जो फ्लो कर रहा है उसकी वजह से ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसे क्लोज लूप में है और किसी भी जगह पर मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करने के लिए वहां से एक टेंजेंट हम बना देते हैं। और ऐसे ही सेम दूसरा वायर है, उसमें भी करंट फ्लो कर रहा है, उस करंट की वजह से ये अपनी मैग्नेटिक फील्ड बन रही है। तो इस डायग्राम में सबसे बढ़िया बात ये दिखाई गई है कि दोनों वायर्स में फ्लो करने वाले करंट की वजह से अपनी अपनी मैग्नेटिक फील्ड बन रही है। हमने बाहर से कोई मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई नहीं की, क्योंकि अभी आपने इस चैप्टर में थोड़ी देर पहले सीखा था कि current carrying wire magnetic field में प्लेस्ड है और उस वायर पर फोर्स लग रही है। तो डिफरेंस क्या है दोनों में, वो मैं आपको दिखाता हूं। ये जो आपने आर्टिकल सीखा था इसमें वायर में करंट था और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये बाहर से लगाई गई थी, उसमें ये वायर रखा था या कंडक्टर रखा था और उसके ऊपर फोर्स लग रही थी। ये हम अब जो आर्टिकल आपको पढ़ा रहे हैं इस आर्टिकल में कोई मैग्नेटिक फील्ड बाहर से नहीं लगाई गई है। ये वायर अपने करंट की वजह से अपने चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है, जो हमने ऑस्टर्ड ऑब्जर्वेशन और बायोट सेवर्ट लॉ और एम्पेयर सर्किटल लॉ में सीखा। और ये वायर अपने फ्लो करने वाले करंट की वजह से अपनी मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है। ये राइट हैंड थंब रूल से हम उसका डायरेक्शन भी निकालना सीख चुके हैं। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है? नेक्स्ट स्टेप ये है कि यही दोनों सेम वायर में अब आपने इनको थोड़ा सा क्लोज कर दिया अगर, तो इस डायग्राम में ये दिखाया गया है कि I one current जो इस वायर में फ्लो कर रहा है, जिसका नाम मैं रख देता हूं चलो एक्स वन वाई वन, और इसका नाम रख देता हूं एक्स टू और वाई टू।
तो यहाँ पर ये दिखाया गया है कि दोनों की अपनी अपनी मैग्नेटिक फील्ड है, दोनों अपनी अपनी मैग्नेटिक फील्ड के साथ खुश हैं। लेकिन इस डायग्राम में ये दिखाया गया है कि जब ये x1 y1 वाला वायर इसके क्लोज जाता है, दोनों आपस में क्लोज आए ऐसा कहना चाहिए, तो ये जो आप हल्का हल्का देख रहे हैं, इसलिए वीक मैग्नेटिक फील्ड है। ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसे लूप्स बनते हैं और ये ऐसे इस डायरेक्शन में है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड का लूप इस वायर से ऐसे होकर गुजर रहा है और ये टेंजेंशियली जो आपने बनाया ये इस प्लेन में नॉर्मली इनवर्ड है, जो B1 दिखाया गया है आपको। ये B1 जो एरो से दिखाई गई है इनवर्ड डायरेक्शन में, आपको ऐसे साइड में दिखाई है, लेकिन असल में ये जो आपका स्क्रीन दिखाई दे रहा है उसमें इनवर्ड है, अंदर की तरफ। ये B1 वो मैग्नेटिक फील्ड है जो x1 y1 वाले कंडक्टर में I1 current की वजह से बनी है। अब आप गौर से देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये जो x2 y2 वाला कंडक्टर है, इसमें करंट है खुद का, इसकी अपनी खुद की मैग्नेटिक फील्ड भी होगी, लेकिन फिलहाल हम उसे कंसीडर नहीं कर रहे हैं। हम ये कंसीडर कर रहे हैं कि I2 current वाला कंडक्टर उस मैग्नेटिक फील्ड में आ चुका है जो I1 current की वजह से बनी है। तो second conductor is placed in the magnetic field produced by first conductor, और उस मैग्नेटिक फील्ड को हम अब हम क्या करते हैं, थोड़ा सा जगह कर लिए, एक ये वाला डायग्राम जो है इसको हटा देते हैं, इसकी ज़रूरत ख़त्म हो चुकी है इसलिए इसको हटा देते हैं। ठीक है जी, तो ये डायग्राम आपका गायब हो गया, क्योंकि हमें मेन अब, क्योंकि हमने पहले सिर्फ वायर्स को दिखाना था, फिर उसकी मैग्नेटिक फील्ड दिखाई और फिर ये दिखाया कि जो सेकेंड वाला वायर है वो फर्स्ट वाले वायर की मैग्नेटिक फील्ड में आ गया है जब एक दूसरे के नज़दीक ले आते हैं। उस मैग्नेटिक फील्ड को अगर आप B1 बोल रहे हो तो उस B1 की value mu naught upon four pi twice I one क्योंकि इस करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड बनी है। जो B1 magnetic field है जिसमें ये I2 वाला कंडक्टर आ गया है, उस मैग्नेटिक फील्ड का को बनाने वाला कौन सा करंट है? I1। तो इसलिए हमने I1 current लिखा जिसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड बनी है, और हम सपोज कर ले रहे हैं कि इन दोनों के बीच में डिस्टेंस है ए। आप आर भी ले सकते हो, डी भी ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो। तो ए डिस्टेंस होने का मतलब इस वायर से ए डिस्टेंस पर दूसरा वायर है जहाँ मैग्नेटिक फील्ड B1 इसने बनाई है, और ये मैग्नेटिक फील्ड जिस प्लेन में आप ये देख रहे हो, जो आपका व्हाइट बोर्ड या जो भी कुछ दिख रहा है आपको ये स्क्रीन, इसमें नॉर्मली इनवर्ड है, इस प्लेन में ही नॉर्मली इनवर्ड है जो ऐसे दिखाई गई है। और अब इस मैग्नेटिक फील्ड में ये कंडक्टर रखा है तो उस कंडक्टर पर फोर्स लगेगी, जो आपने अभी अभी पढ़ा है कि जब भी किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है उस पर फोर्स लगती है। बस फर्क यह है कि पिछले आर्टिकल में वो मैग्नेटिक फील्ड बाहर से कोई और लगाता था, यहाँ बाहर से कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं लगी है। ये x2 y2 वाला कंडक्टर जिसमें I2 current है, वो जिस मैग्नेटिक फील्ड B1 में रखा है वो x1 y1 ने लगाई है, x1 y1 की वजह से प्रोड्यूस हो रही है। तो ये जो फोर्स लगेगी, इस फोर्स को हम फॉर्मूले लिखेंगे जब, तो फॉर्मूला था I L B sine theta. अब इस फॉर्मूले में आई वो करंट है जो इस कंडक्टर में फ्लो कर रहा है x2 y2 में, जिसको आपने B1 magnetic field में रखा है। तो आई की जगह तो आपको रखना पड़ेगा क्या, I2। यहाँ I1 क्यों रखा था? क्योंकि B1 magnetic field बनी ही I1 की वजह से। उस B1 magnetic field में वो कंडक्टर रखा है जिसमें I2 current है। I2 current, L इस कंडक्टर की लेंथ। अब इस कंडक्टर की लेंथ फिलहाल L है, लेकिन हम ये जानते हैं कि पूरा कंडक्टर तो इनफाइनाइट है, इसलिए हम इस कंडक्टर की 1 मीटर लेंथ पर फोर्स फाइंड आउट करेंगे।
और मैग्नेटिक फील्ड आपको रखना पड़ेगा। कौन सा, मैं पहले लिखी दूं, मैग्नेटिक फील्ड कौन सा, B one. B one वो मैग्नेटिक फील्ड है जिसमें एक कंडक्टर रखा है जिसमें आई टू करंट है, तो I two L B one और साइन थीटा रखना पड़ेगा आपको। और आप लिखोगे where L is equal to one metre, क्योंकि हम जानबूझकर इस पूरे कंडक्टर पर कितनी फोर्स लग रही है वो नहीं फाइंड आउट कर रहे हैं, हम इस कंडक्टर के यूनिट लेंथ पर कितनी फोर्स लग रही है वो फाइंड आउट करेंगे। क्योंकि यूनिट लेंथ पर लगने वाली फोर्स पता लग गई तो कितने भी लेंथ हो, पाँच दस बीस पचास, उसके बाद कर लेंगे। एक चीज़ का बारे में पता चल जाए तो कितने का भी पता कर लेते हैं, इसलिए हम जानबूझ के एल को यहाँ वन रख रहे हैं, one metre. This is the force acting on X two Y two of unit length या unit length of X two Y two. पूरे कंडक्टर तो इनफाइनाइट है, उसकी कोई भी एक मीटर की लंबाई जो ले लें उस पर ये फोर्स निकाल रहे हैं, इसलिए एल की जगह वन रख लिया। और थीटा जो है वो 90 डिग्री है। यहाँ आपको बताया ये जो बी वन मैग्नेटिक फील्ड है वो आपको दिखानी तो यहाँ पड़ रही है, लेकिन वो लग रही है कहाँ, इस बोर्ड के प्लेन के नॉर्मली अंदर की तरफ, और I one current है ऊपर, इसलिए ये नॉर्मली जब अंदर की तरफ लगेगी और ये वाई एक्सिस की तरफ है तो ये अंदर वाला एक्सिस और वाई एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, तो इसलिए थीटा 90 होगा। तो आपके पास फोर्स आ गई एफ, इस फोर्स को टू वन कह देता हूं, सेकेंड कंडक्टर पर लगने वाली फोर्स फर्स्ट कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, और वो आ जाएगी आई टू। एल को आपने वन मीटर रख लिया है, यानी ये फोर्स पर यूनिट लेंथ आएगी, और बी वन का वैल्यू आपने ऊपर से लिख दिया, वो आएगा mu naught upon four pi twice I one upon small A, और आगे साइन थीटा में साइन 90 रखेंगे, साइन 90 की वैल्यू वन होती है, इसलिए आपका फाइनली फॉर्मूला बन गया F two one is equal to mu naught upon four pi twice I one I two divided by A. ये फॉर्मूला कहलाएगा force acting on unit length of conductor X two Y two.
X two Y two जो आपको कंडक्टर दिख रहा है उसके यूनिट लेंथ पर यानी वन मीटर लेंथ पर लगने वाली फोर्स, और इसे न्यूटन में नहीं न्यूटन पर मीटर में नापा जाएगा। अगर ये सिंपल फोर्स होती, खाली फोर्स होती तो न्यूटन में नापी जाती, लेकिन ये पर मीटर यानी पर यूनिट लेंथ पर लगने वाली फोर्स है, प्रति मीटर। जैसे हम किसी चीज का पर केजी खरीदते हैं तो हम बोलते हैं फाइव रुपीज पर केजी, तो ऐसे जो भी न्यूटन में फोर्स आएगी न्यूटन पर प्रति मीटर, यह आपकी फोर्स आ गई है सेकंड वाले कंडक्टर के यूनिट लेंथ पर जो लगेगी। अब सेम जो केस है वो आपको यहाँ पर दिखेगा, मैं यहाँ बना के दिखाता हूँ। इस कंडक्टर की वजह से जो x to Y to है इसकी अपनी मैग्नेटिक फील्ड भी है ये वाली, और जब आप दोनों को पास लाओगे तो जैसे ये B one X one Y one वाली मैग्नेटिक फील्ड में ये आ गया था, तो सेकंड वाले कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी ऐसे ऐसे ऐसे, इस मैग्नेटिक फील्ड में जो कि ये नॉर्मली अगर इनवर्ड होगी तो इसका राइट हैंड थंब रूल से आप मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करेंगे, जो B2 कहलाएगी वो होगी नॉर्मली आउटवर्ड। आप देख रहे हो ये वाली मैग्नेटिक फील्ड नॉर्मली इनवर्ड है और यहाँ जाकर यही मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड है। ये वाली मैग्नेटिक फील्ड यहाँ आउटवर्ड है और यहाँ जाकर यही मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है, ऐसे। और ये जब नज़दीक आए थे तो ये पॉइंट यहाँ आ गया था, जिसकी वजह से ये मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ। अब इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी वो ऐसे, और इस पॉइंट पर वो आउटवर्ड होगी। और अब x1 y1 वाला कंडक्टर x2 y2 में फ्लो करने वाले करंट I2 की मैग्नेटिक फील्ड में आ चुका है। उस मैग्नेटिक फील्ड को हम फाइंड आउट करेंगे, वो आएगी B2, जो कि कहलाएगी mu naught upon four pi twice I two, क्योंकि ये I two current की वजह से मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, और डिवाइडेड बाय स्मॉल ए, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस भी और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस भी, दोनों के बीच का डिस्टेंस स्मॉल ए है। और ये वाली मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन नॉर्मली आउटवर्ड होगा, डायग्राम में आपको दिखाया जा रहा है, वो जो इसीलिए लाइट कलर से मैग्नेटिक फील्ड थी फर्स्ट कंडक्टर की सेकंड के ऊपर, और डार्क कलर से सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड है फर्स्ट के ऊपर।
और उसके बाद हम फाइंड आउट करेंगे, जो मैं रेड कलर से लिख रहा हूँ यहाँ पर, जिससे कि पता चल जाए कि ये अलग से किया गया है मामला। F two one, F two one हम कर चुके हैं, तो अब की बार हम क्या करेंगे, F one two. One two का मतलब फर्स्ट कंडक्टर पर लगने वाली फोर्स सेकेंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। और वो फॉर्मूला जो I L B sine theta होता है, ये होता है formula F is equal to I L B sine theta. इसमें हम इक्वल टू थोड़ा सीधा कर देंगे, हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे इक्वल टू करके आई, आई होता है उस कंडक्टर में फ्लो करने वाला करंट जिसके ऊपर फोर्स निकाल रहे हैं दूसरे की मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। तो यहाँ पर लिखा जाएगा I one, देखिए यहाँ आई टू लिखा था तो यहाँ I one लिखा गया। कंडक्टर की लेंथ फिलहाल एल मान लें इसकी भी, और मैग्नेटिक फील्ड बी वन के बजाय अब यहाँ लग रही है बी टू और साथ में साइन थीटा। और इसमें भी हम वही कंडीशन अप्लाई करेंगे वेयर लेंथ को हम रखेंगे वन मीटर। हम जैसे सेकेंड कंडक्टर के यूनिट लेंथ पर फोर्स निकाली थी, फर्स्ट कंडक्टर के भी यूनिट लेंथ पर फोर्स निकालेंगे, और इस कंडीशन में भी थीटा 90 ही होगा। आप देख सकते हो यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो नॉर्मली आउटवर्ड है। हमें बनाना पड़ता है बोर्ड पर, आपके स्कूल में, कोचिंग में, कहीं पर भी वाइट बोर्ड हो, कैसा भी बोर्ड हो, डिजिटल हो, कैसा भी हो, बोर्ड पर लाइन बनेगी तो बोर्ड में ऐसे दिखेगी, लेकिन ये लाइन असल में बोर्ड से नॉर्मली आउटवर्ड है। ये यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो निकल के आपकी आंख में घुसने को तैयार है। इस प्लेन में है ये सर्कल्स जो आप देख रहे हो ऐसे। तो ये मैग्नेटिक फील्ड नॉर्मली आउटवर्ड है और करंट ऊपर है, तो थीटा यहाँ पर भी 90 होगा। तो आपके पास क्या आएगा फॉर्मूला, देयरफॉर, यहाँ पर मैं लाइन खींचकर अगली लाइन लिखता हूँ, देयरफॉर फॉर्मूला आएगा एफ वन टू का, क्या बनेगा, I one as it is रख रहा हूं मैं, एल की जगह आपने वन रख दिया है, साइन 90 भी वन हो जाएगा, बी टू, बी टू ये रहा, तो आपके पास बचेगा mu naught upon four pi two I two upon A. और इसको रीअरेंज अगर हम करेंगे तो आपके पास F one two is equal to mu naught upon four pi ये नॉट जो है वो सही से लगा देते हैं, छोटी सी गलती प्रॉब्लम कर सकती है। Mu naught upon four pi twice I one I two divided by small A. तो ये जो आपके पास फॉर्मूला आया है, इस फॉर्मूले को गौर से देखें और ये फॉर्मूले को गौर से देखें। इसको भी आप यूनिट जो लिखोगे न्यूटन पर मीटर ही लिखोगे, क्योंकि ये फोर्स तो है लेकिन पर मीटर लेंथ के ऊपर लगने वाली। ये फोर्स फर्स्ट कंडक्टर पर लगने वाली फोर्स है सेकेंड कंडक्टर की बनाई गई मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, और ये सेकेंड कंडक्टर पर लगने वाली फोर्स है फर्स्ट कंडक्टर पर बनाई गई मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। अगर आप गौर करोगे तो ये स्टार बना दिया मैंने और यहाँ पर तो ये स्टार है ही बनाया हुआ। दोनों फॉर्मूले बिल्कुल सेम टू सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है, यानी दोनों एक दूसरे पर इक्वल फोर्स लगाएँगे। ये फोर्स का फॉर्मूला है, यूनिट भी पता चल गया, और यूनिट न्यूटन, नॉर्मली फोर्स का यूनिट न्यूटन होता है, लेकिन यहाँ न्यूटन पर मीटर है क्योंकि दोनों के पूरे पूरे लेंथ पर हमने फोर्स नहीं निकाली, दोनों के यूनिट यूनिट लेंथ पर हमने फोर्स निकाली है, फाइंड आउट की। अब आपको आज का टास्क दिया जाता है और जो बच्चे टास्क करके मुझे कॉल करेंगे उनको अगला लेक्चर और अच्छा समझ आएगा। आपका आज का टास्क ये है कि F1, ये जो F21 है, यानी इस कंडक्टर पर लगने वाली फोर्स, जिसको आपने F21 बोला है, सेकेंड कंडक्टर पर लगने वाली फोर्स फर्स्ट कंडक्टर की वजह से, और इस वाली फोर्स को आप क्या बोलोगे, F12, यानी फर्स्ट पर लगने वाली फोर्स सेकेंड की वजह से। इन दोनों फोर्सेस का आपको डायरेक्शन फाइंड आउट करना है, और ये डायरेक्शन फाइंड आउट करने के लिए आज ही आपको नियम पढ़ाया गया है, इसीलिए मैं इससे आगे का बात अभी नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि ये मैंने बोला था फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल आपको आज अच्छी तरह पढ़ना, सीखना और समझना है। फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से आप इन दोनों फोर्सेस का डायरेक्शन बताएँगे और साथ ही साथ ये भी बताएँगे कि अगर इन दोनों कंडक्टर्स में अभी जैसे कि सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है, ऐसा न होने, होने पर एक कंडक्टर में ऐसे और दूसरे कंडक्टर में नीचे की तरफ यानी ऑपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो कर जाए, तब कितनी फोर्स आएगी और उन फोर्सेस का डायरेक्शन क्या होगा।
तो आपको <clears throat> दोनों केसेस में, यानी फ़र्स्ट केस क्या है, जब आप इन दोनों कंडक्टर्स में सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो करा रहे हैं या सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है, तब वो एक दूसरे पर कितनी फोर्स लगाएँगे, और ऑपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है तब वो एक दूसरे पर कितनी फोर्स लगाएँगे। वो फोर्स आपने फाइंड आउट करनी है, ऑपोजिट वाली भी और डायरेक्शन भी फाइंड आउट करना है दोनों केसेस में, using Fleming's left hand rule. उसके बाद जो आप पढ़ेंगे वो इस चैप्टर में इस कंडीशन और फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल इसके कॉम्बिनेशन से ही आगे टॉपिक बढ़ेगा। और काफ़ी दो तीन क्वेश्चन बचे हैं बस इस टॉपिक में, वो दोनों तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी अब तक आपने सीखा उसका यूज़ है। तो अब आपसे नेक्स्ट टॉपिक पर मुलाकात होगी नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक सारे बच्चे इसको अच्छी तरह समझें और जो टास्क दिया गया है उसका रिप्लाई करें एज सून एज पॉसिबल। तो आज का लेक्चर हम यहीं पर कंप्लीट करते हैं। मुलाकात होगी नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए good bye and take care.